हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. भारत के सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस चल रहा है, एक बड़ी इंपॉर्टेंट सुनवाई चल रही है और यह सुनवाई है कि क्या शादी के अंदर, क्या एक वैवाहिक दंपत्ति में, एक शादीशुदा पुरुष और स्त्री में अगर कोई पुरुष जो है वो स्त्री की इच्छा के बिना उसके साथ यौन संबंध बनाता है, सेक्सुअल रिलेशन बनाता है, तो क्या इसको बलात्कार माना जाना चाहिए या फिर नहीं। इसको लेकर एक लंबी बहस चल रही है। दोनों पक्ष जो हैं उनके पास काफी अच्छे तर्क हैं, काफी सॉलिड तर्क हैं। तो भाई अब अभी तक भारत में क्या है कि अगर कोई भी पुरुष किसी महिला के साथ जो है उसकी इच्छा के बिना यौन संबंध बनाता है तो इसको अपराध, इसको बलात्कार माना जाता है। बलात्कार की परिभाषा ही यह है। लेकिन विवाह जो है वो एक इसका अपवाद है। भारत के जो कानून है उनमें शादी बलात्कार के कानून का, का अपवाद है। यानी कि भारत के कानूनों के हिसाब से अगर कोई पुरुष जो है अपनी पत्नी के साथ, अपनी विवाहिता पत्नी के साथ उसकी इच्छा के विरुद्ध यौन संबंध बनाता है तो उसको बलात्कार नहीं माना जाता। इसको लेकर बहुत सारे लोग विरोध कर रहे हैं। दुनिया के बहुत सारे देशों में वैवाहिक बलात्कार को बलात्कार की श्रेणी में डाला गया है। सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने कुछ निर्णयों में, जैसे बलात्कार पीड़िता को एक लंबे समय तक गर्भपात की अनुमति होती है, तो ऐसे ऐसे में बलात्कार पीड़िता की की जो परिभाषा है सुप्रीम कोर्ट ने, उसमें जो वैवाहिक बलात्कार से पीड़ित महिला है उसको भी रखा था। तो भारत में पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से इस पर विचार मांगा था, ओपिनियन मांगा था, और केंद्र सरकार ओपिनियन दे नहीं रही थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि अगर केंद्र सरकार का ओपिनियन नहीं भी आएगा तो हम उसका इंतजार नहीं करेंगे, हमारा यह कानूनी मामला है, कानूनी तरीके से हम इसका निर्णय सुना देंगे। केंद्र सरकार ओपिनियन देती है तो भी ठीक है, नहीं देती है तो भी ठीक है। तो आज जो है केंद्र सरकार ने अपना ओपिनियन अब से कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट को दे दिया है और ये ओपिनियन जो है, मुझे पता है इसकी बहुत आलोचना होने वाली होने वाली है, शायद इसीलिए सरकार इसको देने से बच भी रही थी। उस ओपिनियन में केंद्र सरकार ने यह कहा है कि वैवाहिक बलात्कार को बलात्कार नहीं माना जाना चाहिए। ठीक है, आ, क्या कहा है केंद्र सरकार के, क्या तर्क हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग सहमत नहीं होंगे इससे, आ, लेकिन यहां पे इसको जानना जरूरी है कि सरकार ने क्या कहा है। सरकार का तर्क एक बार समझना जरूरी है। आ, आप सहमत हो या ना या ना सहमत हो, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, ठीक है। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P2I जो है प्रतिज्ञा प्लस बैच, उससे जुड़ने की लास्ट डेट आज है। तो आप AJLIVE कोड लगा के बीस नौ सौ निन्यानवे में इस बैच से जुड़ सकते हैं। याद रखिएगा 2025 के लिए आखिरी बैच है, इसके बाद कोई और बैच नहीं आएगा, ये आप याद रखिएगा। भाई अगर आप 2026 में जुड़ना चाहते हैं तो हमारा लॉन्ग टर्म बैच अवेलेबल है, जैसा कि आपको पता होगा, क्षमा कीजिएगा इसके लिए। हाँ, 2026 के लिए हमारा लॉन्ग टर्म बैच अवेलेबल है, आप जानते हैं। इससे भी जुड़ने की लास्ट डेट आज है उनतीस नौ सौ निन्यानवे में। और अगर आप दो 27 में एग्जाम देने वाले हैं तो हमारा एक नया बैच आ रहा है 2027 के लिए जो 8 तारीख से शुरू होगा। आप AJLIVE कोड लगा के चौंतीस नौ सौ निन्यानवे में उससे भी जुड़ सकते हैं। 2027 तक की आपकी तैयारी पूरी कराएगा ये, ठीक है। तो जो भी बैच आपके लिए सूटेबल है आज ही आप AJLIVE कोड लगाएं और उससे जुड़ जाएं, ठीक है। चलिए भाई, तो केंद्र सरकार ने अपना मत आज क्या दिया है? केंद्र सरकार ने आज अपना मत यह दिया है, केंद्र सरकार ने क्या कहा है कि भाई वैवाहिक बलात्कार को बलात्कार नहीं माना जाना चाहिए। क्या है पूरा, आपको पूरा ओपिनियन बताऊंगा। केंद्र सरकार ने कहा है कि जो वैवाहिक बलात्कार है इसको बलात्कार की श्रेणी में रखना गलत है, इसको बलात्कार नहीं माना जाना चाहिए। यह ओपिनियन जो है केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को दिया है। केंद्र सरकार ने कई सारी चीजें कही हैं। पहली बात तो केंद्र सरकार ने यह कही है कि यह एक सामाजिक मुद्दा है। केंद्र सरकार ने कहा है कि यह एक सामाजिक मुद्दा है क्योंकि विवाह जो है ये एक सामाजिक संस्था है, विवाह जो है एक सामाजिक परंपरा है, तो ये एक सामाजिक मुद्दा है और इसको लेकर यह कानूनी मुद्दा नहीं है जिसको कोर्ट तय कर पाए। तो केंद्र सरकार ने यह भी कहा है कि यह सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं होना चाहिए कि वैवाहिक बलात्कार को बलात्कार माना जाए या ना माना जाए, यह तय करना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं होना चाहिए। यह तो भाई एक सामाजिक मुद्दा है जिस पर समाज से विचार विमर्श करके संसद कानून बनाएगी, तब इसको माना जाना चाहिए। यह न्यायिक मुद्दा है ही नहीं, यह न्याय की बात तो है ही नहीं है। तो इसीलिए जो है एक तो यह कोर्ट के जुरिस्डिक्शन के बाहर है, कोर्ट के अधिकार क्षेत्र के बाहर होना चाहिए। केंद्र ने यह भी कहा सामाजिक मुद्दा है इसलिए हम भी अलग-अलग राज्यों से, सभी राज्यों से केंद्र सरकार भी विचार विमर्श करेगी कि भाई भारत एक संघवादी कंट्री है, भाई भारत में तो क्या संघवाद है ना, फेडरलिज्म है, राज्यों की भी सरकारें हैं और कानून व्यवस्था किसके अधीन आता है, राज्यों के अधीन आता है। तो केंद्र सरकार ने यह भी कहा कि हम क्या करेंगे, राज्यों से चर्चा करके राज्यों से भी हम बातचीत करेंगे और उसके बाद हम एक ओपिनियन बनाएंगे और इस पर कोई कानून की आवश्यकता होगी तो हम पारित करेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसको बलात्कार के तौर पे ऐसे न्यायिक तरीके से मान लेना उचित नहीं है। देखिए केंद्र सरकार ने क्या कहा कि निश्चित तौर पर इसमें कोई समस्या नहीं है। केंद्र सरकार ने कहा कि इस बात को हम मानते हैं कि विवाह में भी महिला के पास ना कहने का अधिकार होता है, कि इसका यह मतलब नहीं है, ये देखिए इसमें सबसे बड़ी समस्या पर चीज क्या है, विवाह का मतलब यह नहीं है कि हमेशा के लिए सहमति दे दी गई है, कि सेक्स के लिए या फिर यौन संबंधों के लिए सदा के लिए सहमति दे दी गई है, ऐसा नहीं है। यानी कि कोई विवाहित महिला भी जो है वो अपने पति को यौन संबंधों के लिए मना कर सकती है, ये उसका अधिकार है, ठीक है, ऐसा वो कर सकती है और इस, इस तर्क से हम सहमत हैं, ये केंद्र सरकार ने कहा। अच्छा, ये, ये जो मैं बोल रहा हूं सारा केंद्र सरकार ने कहा है, याद रखिएगा कि इस बात से हम सहमत हैं। लेकिन केंद्र सरकार ने कहा यह बात भी समझने वाली है कि विवाह जो एक संस्थान के तौर पर आता है वो किसी न किसी तरह से यौन संबंधों की अपेक्षा के साथ आता है। देखिए इस बात को भी समझिए ना, कि विवाह के विवाह के बाद जो एक स्त्री और पुरुष का संबंध होता है उसको आप एक सामान्य संबंध नहीं मान सकते। भाई देखिए, सामान्य संबंधों में स्त्री जब चाहे जितनी बार चाहे मना कर सकती है, वो चाहे तो एक बार एक बार भी सेक्स ना करे या फिर चाहे तो एक बार सेक्स करने के बाद आगे कभी ना करे, उसकी मर्जी है किसी पुरुष के साथ, ठीक है। लेकिन विवाह में अगर जैसे मान लीजिए कोई महिला है, कोई पत्नी है, वो अगर यौन संबंधों के लिए लगातार इनकार करती रहती है तो यह तलाक का कारण हो सकता है, यह तलाक के लिए एक सही कारण माना जाता है। तो यहां पर केंद्र सरकार ने क्या कहा कि विवाह जो होते हैं वो यौन संबंधों की अपेक्षा के साथ आते हैं, कि उसमें क्या होता है, एक लगातार यौन संबंधों की अपेक्षा होती है। ये बात तो सही है ना कि आ, कि व्यक्ति जो है यदि कोई विवाह करता है तो उसमें यह अपेक्षा मानी जाती है कि एक लगातार यौन संबंध जो है वो बनेंगे, उसमें वो निरंतर बनते रहेंगे। हाँ, इसमें यह है कि हमेशा जब पति सेक्स की डिमांड करे तो पत्नी उसको पूरा करे, यह आवश्यक नहीं है, लेकिन एक निरंतरता यौन संबंधों की इसमें अपेक्षित होती है जो कि आम जो बिना विवाहित कपल्स में नहीं होती। बिना विवाहित जो भी लोग हैं भाई, अगर वो उनके बीच में यौन संबंध है भी तो अगर स्त्री आगे नहीं बनाना चाहती यौन संबंध तो वो मना कर सकती है, आप उसके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। तो ये बात जो है ये सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर कहा कि क्योंकि विवाह जो है एक संस्थान इस अपेक्षा के साथ आता है कि एक निरंतर यौन संबंध रहेंगे, तो इसको सामान्य बलात्कार की श्रेणी में डालना उचित नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर आप इसको सामान्य बलात्कार की श्रेणी में डाल देंगे तो ये एक गलत हो जाएगा, ये एक्सेसिव हो जाएगा। सुप्रीम सरकार का शब्द क्या है? It can be excessive and disproportionate, मतलब ये एक अतिवादी हो जा, अतिवादी बात हो जाएगी कि अगर आप ये कह दें कि भाई यौन संबंधों की अपेक्षा जो थी वो, क्योंकि इसमें इस, इस संबंध में यौन संबंधों की एक अपेक्षा है, तो इसलिए अगर मान लीजिए किसी ने कभी इच्छा के विरुद्ध यौन संबंध बना लिए तो उसको बलात्कार ही कह देना, ये एक अतिवादी अप्रोच है और इसको हमें नहीं मानना चाहिए। यह बात सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर कही है। सुप्रीम माफ कीजिएगा, केंद्र सरकार ने कही है सुप्रीम कोर्ट में। केंद्र सरकार ने एक चीज और कही है कि अगर देखिए इसका मतलब यह नहीं है कि विवाहित महिलाएं जो है वो एकदम असहाय हैं कि भाई उनका पति जो है उनके साथ जितना बलात्कार चाहे कर सकता है, उनके उनके पास कोई तरीका नहीं है। केंद्र सरकार ने यह भी कहा कि बहुत सारे जो हमारे हमने इस तरह के संसद ने कानून बनाए हैं कि कई सारे कानून ऐसे हैं जिनमें विवाहित महिलाओं के यौन उत्पीड़न के खिलाफ हमने कानून बनाए हैं। जैसे मान लीजिए क्रूरता विरोधी अधिनियम है, शादीशुदा लोगों में एक प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टी एक्ट है, क्रूरता विरोधी अधिनियम है, इसमें जबरन यौन संबंध को क्रूरता माना जाता है। आपका जो घरेलू हिंसा अधिनियम है, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट जो है, इसमें भी आपका जो है अगर शादीशुदा कपल में भी अगर जबरन सेक्स किया जाता है तो उसको यहां पर भी शामिल किया जाता है, घरेलू हिंसा में भी माना जाता है। तो केंद्र सरकार ने यह कहा कि शादीशुदा महिलाओं के पास भी पर्याप्त सुरक्षा दी गई है। संसद ने उनके लिए ऐसे कानून बनाए हैं जो भाई आप इस बात को समझें कि जो उनको शादीशुदा जिंदगी में भी जबरन यौन संबंध बनाने की, की आपदा से, उसकी त्रासदी से अगर उनको गुजरना पड़ रहा है तो वो इन कानूनों के तहत सुरक्षा प्राप्त कर सकती हैं। लेकिन उसके लिए जो है विवाह को एक आप पूरी तरह से विवाह में आप अगर उसमें बलात्कार को शामिल करना मेरे ख्याल से उचित नहीं है। यह बात केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कही है। ठीक है, तो भाई सुप्रीम कोर्ट इस पर विचार करेगा और निश्चित तौर पर इस पर कोई निर्णय आने वाले समय में आएगा। मैं जानता हूं इसको लेकर एक बड़ी सामाजिक डिबेट भी होगी और वो डिबेट जो है उसका स्वागत है। आप लोग अपने विचार इस पर अभिव्यक्त कर सकते हैं कमेंट सेक्शन के माध्यम से। इस पर आने वाले कमेंट्स में निश्चित तौर पर पढ़ूंगा कि आप लोग का क्या सोचना है इस पर, आपका क्या कहना है। इसको समझिए, इसको इस तरह के मुद्दों में हर पक्ष को जानना बहुत आवश्यक होता है, उसके बाद ही अपने विचारों को बनाएं। ठीक है, चलिए अभी के लिए इतना ही। जाते जाते आपको एक बार फिर बता देता हूं भाई कि 2025 का अगर एग्जाम दे रहे हैं तो भाई लास्ट डेट है आज हमारे लास्ट बैच से जुड़ने की 3 तारीख। AJLIVE कोड लगाइए, बीस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ जाइए। अगर आप जो हैं 2026 में एग्जाम देने वाले हैं तो AJLIVE कोड लगाइए, उनतीस नौ सौ निन्यानवे में आप जुड़ सकते हैं, याद रखिएगा। और अगर 2027 में एग्जाम देने वाले हैं तो आप AJLIVE कोड लगा के जो 8 तारीख से बैच शुरू होने वाला है उससे चौंतीस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ सकते हैं। जो भी बैच आपको सूटेबल लगे उससे तुरंत जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.